कलपना कीजे की लड़के पहले मंगल गरह पर रहते थे और लड़किया शुकर गरह पर रहती थी एक दिन मंगल वासियों ने दूर्बीन से देखा कि सुकर गरह पर लड़किया रहती हैं तो उन्होंने एक अंतरिक्स यान बनाया और उसमें बैठकर सुक्र यानि लड़कियों के गरह पर चले गए सुक्र वासियों ने मंगल वासियों का दिल से स्वागत किया और वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे एक दूसरे की पसंद ना पसंद को जाना और एक दूसरे के बीच के अंतर यानि डिफरेंसिस को समझा सब कुछ सही चल रहा था फिर एक दिन उनकी नजर प्रिथवी पर पड़ी जो की बहुत खूब सुरत दिख रही थी उन्होंने फैसला किया कि हम जाकर प्रिथवी पर रहेंगे वो दोनों पर जातिया लड़का और लड़किया अंतरिक सियान में बैटकर प्रिथवी पर आ गए लेकिन पिर्थवी की हवा का उन दोनों पर ऐसा असर पड़ा जिसकी वज़े से उन दोनों की याददाश चली गई एक दूसरे के बारे में जो भी जाना और सीखा था वो सब भूल गए यहां तक कि वो ये भी भूल गए कि वो इस गरह के नहीं है दोनों अलग-अलग गरह से आए हैं और तब से लड़का और लड़कियों के बीच लडाईया होती है रिलेशन्शिप में क्यूंकि हम चाहते हैं कि हमारा पार्टनर हमारे जैसा बने जैसा हम रियक्ट और बिहेव करते हैं वो भी वैसा ही करें पर हम लड़का और लड़की के बीच के अंतर यानि डिफ्रेंसिज को नहीं समझते जो नॉर्मल है और नैच्रल है सभी के अंदर हम अपने पार्टनर से डिमांड करते हैं उनको जज़ करते हैं क्रिटिसाइज करते हैं यहां तक कि उन पर गुसा भी होते हैं पर थोड़ा सा समय नहीं लेते उनको समझने के लिए अगर लड़का लड़की एक दूसरे के बीच के अंतर को सम्मान दे और सुविकार कर ले तो उन दोने के बीच के जगडे खतम हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ जाएगा इनहीं अंतर या डिफरेंसिज को समझाने के लिए मैं आपको सिखाने वाला हूँ तीन आसान रिलेसंसिप लेसंस जिनको सीखने के बाद आप बरेक अप या डिवोस जैसी जिन्दगी खराब करने वाली मुसिबत को आने से रोक सकते हो और अपने रिलेसंसिप को मजबूत बना सकते हो तो अब बिना देरी के जानते हैं लेसंन नमबर एक Mr. Fix It and Home Improvement Committee लड़कियां लड़कों के बारे में ज़्यादा सिकायत ये करती हैं कि लड़के हमें सुनते नहीं हैं और लड़के लड़कियों के बारे में ज़्यादा सिकायत ये करते हैं कि लड़कियां हमें बदलने की कोशिस करती हैं दोस्तो लड़के काबिलियत में इंटरस्ट रखते हैं और लड़कियां फेलिंग्स में इंटरस्ट रखती हैं लड़कों को अपनी काबलियत दिखाना पसंद है इसलिए जब लड़कियां उनसे अपनी समस्या के बारे में बताती हैं तो वो एकदम से उस समस्या का समधान ढूंड कर उनको देते हैं ताकि उनकी पार्टनर फिर से खुस हो जाए और इस तरह लड़के अपना प्यार और परवाह दिखाते हैं लड़कियों के लिए पर लड़के यानि मैंस ये बात नहीं समझ पाते कि अगर लड़कियां उनको अपनी समस्या बता रही हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो तुमसे सोल्यूशन या समधान चाहती है उनको बस चाहिए कोई ऐसा इंसान जो उनकी पूरी बात सुने और इमोसनली सपोर्ट करे जब लड़के कोई गलती कर देते हैं तो लड़किया होम इंप्रूम्मेंट कमिटी बनके उनको बहतर बनाने की कोसिस करती हैं जिसकी वज़े से लड़के ये सोचने लग जाते हैं कि ये मुझे किसी काबिल नहीं समझती हो जाएंगे तो दोस्तो men and women's एक दूसरे से कितने अलग हैं ये बात समझनी होगी जब कोई लड़की आप से अपनी समस्या के बारे में बात करे या फिर ये बताए कि आज उसके साथ क्या क्या हुआ तो आप उनको बीच में मत रोको बस उनको सुनते रहो और जब तक कि वो कोई सलाह ना मांगे या कोई समधान ना मांगे तब तक उनको कोई समधान या solution ना दो और लड़कियों को समझना होगा कि आपके पार्टनर को आपकी सलाह या improvement से ज़्यादा खुद की काबिलेत पर यकीन की जरूरत है अगर आप एक लड़के हैं तो हमेसा याद रख जब आपकी जीएफ या वाइफ सलाह दे या फिर किसी चीज़ के बारे में ये कहें कि ऐसे करो वेसे करो ऐसे मत करो तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपको कंट्रोल करने की कोसिस कर रही है वो बस चाहती है कि आप फिर से कोई गलती करके किसी बड़ी समस्या में ना इसलिए आपको बहतर बनाने की कोसिस कर रही है अगर आप एक लड़की है तो हमेशा याद रखें अगर आपका बॉइफरेंड या हस्बेंड आपकी बात बीच में काटकर आपको कोई मसवरा या सलाह दे रहा है तो वो बस चाहता है कि आपकी समस्या का समधान हो जाए त जब लड़का लड़की की जिन्दगी में समस्या आती है तो लड़के उस समस्या का समधान करके अच्छा महसूस करते हैं और लड़के उस समस्या के बारे में बात करके अच्छा महसूस करती हैं समझे डिफरेंट लड़के अच्छा फील करने के लिए अपने रूम में अ जैसे ही वो अपनी समस्या का समधान कर लेता है तब अपने रूम या केव से बाहर आकर फिर से अपने रिलेसंसिप को निभाने के लिए तयार हो जाता है पर अगर वो समस्या का समधान ढूंड नहीं पाता तब अपने केव में ही फसा रहता है और टेंसन से थोड़ी देर के लिए रहत पाने के लिए टीवी खोल कर उस पर नियूज या किरकिट देखना पसंद करता है इस सबके चलते लड़का अपनी पार्टनर को वो टाइम और अटेंशन नहीं दे पाता जो उसका हक होता है जिस वज़े से लड़कियों को लगने लगता है कि उनका बॉइफरेंड या हस्बेंड उनको इगनोर कर रहा है या उसका प्यार कम हो रहा है लड़कियां अक्सर समझ नहीं पाती की लड़के तनाव का सामना कैसे करते हैं वो उन पर जोर देती हैं अपनी समस्या के बारे में खुल कर बात करने के लिए जिस तरह वो खुद करती हैं और अगर लड़का मना करके टीवी ओन कर ले या घर के बाहर चला जाए तब लड़कियों को दुख होता है और उसके बाद में रिलेशन्शिप को लेकर जगडा भी होता है और अगर बात करें लड़कियों के अच्छा महसूस करने की इसी वज़े से लड़कों को लगने लगता है कि लड़कियां कितना बोलती है बार बार एक ही बात को रिपीट करती है बला बात करने से कोई प्रोब्लम सॉल्फ हो जाएगी जी हाँ उनकी हो जाती है यहाँ पर लड़कों को समझना होगा कि अगर लड़कियां ज़्यादा बात करती हैं और बार बार एक ही बात को repeat करती हैं तो ऐसे उनको अच्छा महसूस होता है आप उन पर गुसा ना करें इसके बजाए आप उनको एहसास दिलाएए कि आप उनको समझते हैं उनके natural difference को समझिये और उनको ध्यान से सुनते रहें और लड़कियों को समझना चाहिए कि अगर उनका boyfriend या husband रूम में अकेले time spend करना चाहता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपको ignore कर रहा है या उसका प्यार आपके लिए कम हो रहा है उनके natural difference को समझिये कि जब वो समस्या में पढ़ जाते हैं तो अकेले रहकर समस्या का समधान सोचना चाहते हैं और जब समस्या का समधान हो जाएगा तब वो फिर से आपके साथ active हो जाएंगे अगर आपको उनके लिए कुछ करना ही है तो उनसे कहिए मेरी ज़रुरत हो तो आवाज लगा लेना मैं हर समस्या में तुम्हारे साथ हूँ और सायद ये सुनने के बाद वो आपसे कुछ शेयर करें कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है लड़का लड़की एक दूसरे को कैसे मोटिवेट कर सकते हैं लड़कों को तम मोटिवेट और सकती साली महसूस होता है जब उनकी जरुरत होती है उनके पार्टनर को और लड़कियों को तम मोटिवेट और सक्तिसाली महसूस होता है जब उनको प्यार दिया जाता है और उनकी परवाह की जाती है लड़कों को पूरी खुसी सिर्फ काबिल बनने या पावरफुल बनने पर ही नहीं मिलती वो अपनी पावर और काबिलियत का इस्तमाल दूसरों के लिए करना चाहते हैं खासकर लड़कियों के लिए जिन से उन्हें पूरी खुसी मिलती है इसी नेचर की वज़े से जब एक लड़की हेलपलेस या जरूरत मन्द महसूस करती है तब उसके लिए पाच-पाच लड़के तयार हो जाते हैं उसको सुनने के लिए उसका दुख दर्द बाटने के लिए और बात करें लड़कियों के मोटिवेशन की जब लड़कियां परेशान, कन्फ्यूज या हलपलेस फील करती हैं तब उनको अपने करीबी लोगों की जरूरत पड़ती है जो उनको ये महसूस करा सकें कि वो अकेली नहीं है उन्हें किसी के प्यार की और परवाह की जरूर लड़कियां मोटिवेट रहती हैं जब तक उनको ये महसूस होता रहता है कि वो प्यार के लायक है उसको प्यार कमाने की जरूरत नहीं है वो आराम कर सकती है और कम वैल्यू देकर ज्यादा वैल्यू ले सकती है और वो ये डिजर्व करती है तो अब समझने वाली बात ये है कि अगर आप एक लड़का हो तो अपनी पार्टनर को समय समय पर एहसास दिलाते रहो कि आप उनसे प्यार करते हो और हर पल उनके साथ हो उनकी परवा करो और वो सारे दूसरे काम करो जिन से उनको खुसी मिलती है जैसे उनको गिफ्ट देना और लड़कियों के लिए ध अबिलियत पर यकीन और आपको उनकी कितनी जरुरत है इसका एहसास दिलाते रहो दोस्तों इन रिलेसंसिफ लेसंस के बाद चार रिलेसंसिफ लेसंस और हैं जिनको मैं इस वीडियो का पार्ट टू बना कर उसमें बता दूंगा आई बटन पर क्लिक किजी यहां पर देने वाली वीडियो आपको आगे भी मिलती रहें तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब बटन पर दबा कर और उसके बाद बैल आइकन को दबाएं और सबसे उपर वाला ओप्शन यानि ओल नटिफिकेशन को सलेक्ट करें इससे आपको हर एक वीड दिखान रखें और आपने मुझे अपना कीमती समय दिया वीडियो को देखकर आखिर तक आए मैं आपका दिल से सुक्रियादा करता हूँ थैंकियो सो मच गाईज